Hello students, welcome to geometry school. बच्चों, sainik school यानी all India Sainik school entrance examination, जिसकी एग्जाम की तारीख है 8 जनवरी। अब 8 जनवरी में दिन कितने बचे हैं? मुश्किल से 15 दिन भी नहीं, 10 से 12 दिन। अब बच्चों को ऐसे 10 से 12 दिनों में एक इंतज़ार रहता है कि कैसी स्ट्रेटजी, कैसी तरकीब, कैसी तकनीक मैं इस्तेमाल करूं जिससे हमारा स्कोर बढ़ जाए। सिलेक्शन की तो बात नहीं करूंगा भाई, 10 से 12 दिन में तो बच्चों कोई सिलेक्शन नहीं होता, लेकिन एक, एक रेस्पेक्टफुल जो आपका एकदम जो कहते हैं ना कि एक अच्छा स्कोर जो बन जाता है, जिससे लगे हाँ मैंने मेहनत करी है, ऐसे 10-12 दिन में क्या तैयारी आप करें, कैसे तैयारी करें, उसको आज हम बताएंगे इस वीडियो में। पूरा सब कुछ बताएंगे कि भाई क्या, कहाँ, क्या कैसी कौन कौन सी टेक्निक आप इस्तेमाल करेंगे, वो सारी हम इसमें वीडियो में आपको पूरा बताएंगे। तो आपको क्या करना है भाई, सबसे पहले तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि ऐसी बहुत सारे कंटेंट वैसे भी आता रहता है, वो वैसे भी आपके लिए हेल्पफुल है। तो सर क्या ऐसी तरकीब है जिससे 10-12 दिन में एग्जाम क्रैक हो जाए?
Hello students, welcome to geometry school. तो जो सर ने बोला है कि सबसे पहले तो बेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए और अपनी पढ़ाई को अच्छे तरीके से रखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको बेहतर इन्फॉर्मेशन मिल पाए। अभी तो जो सर ने बात बोली मैं उसी पर आता हूँ कि सर ने बोला कि सर क्या 10-12 दिन में कोई सिलेक्शन हो पाएगा, 10-12 दिन में तैयारी। सर मैंने भी देखा है खुद कुछ बच्चे अब जब फॉर्म भरने के बाद मम्मी पापा जो हैं बुक्स लेने गए हैं बुक स्टोर पे, क्या वो सिलेक्शन हो पाएंगे? मतलब सवाल ही नहीं उठता। वो एक खिलवाड़ है या एक वो है कि हाँ चलो ठीक है कोई बात नहीं हम पेपर दिलवा लेते हैं। लेकिन जो हम यहाँ पर आज लेकर आए हैं strategy to to crack Sainik school exam, अंतिम दिनों में रणनीति होनी चाहिए आपको सिलेक्शन की। भाई ये अंतिम दिन की बात आ रही है, अंतिम दिन मतलब आपने आप तैयारी पहले से कर रहे हो और वो लास्ट पॉइंट्स, वो लास्ट डेज में आप क्या-क्या तैयारी कर सकते हो, किन किन पॉइंट्स पर आपको ध्यान करना है, कौन से स्कोरिंग आपके टॉपिक हैं, कौन सा स्कोरिंग सब्जेक्ट है जिसमें आपको इतने नंबर कम से कम लाने ही पड़ेंगे, तो वो उसके बारे में हम आज डिस्कस करने वाले हैं, कहाँ से आप क्या-क्या कर सकते हो। तो सर इसमें हमारे जो एक्सपर्ट हैं नितिन सर, इसमें आप जीके के एक्सपर्ट हैं, जो वो उन्होंने अभी आपने RMS का भी एग्ज़ाम देखा होगा, तो जो इन्होंने वीडियोस बनाई थी और उसकी वीडियोस हम ऐसे बात नहीं करते, पुख्ता प्रमाण, पुख्ता प्रमाण आपको देते हैं कि हाँ देखो ये इस वीडियो में पढ़ाया इतने नंबर पर और ये क्वेश्चन एज it is आया हुआ है। इसके बारे में तो आपको नितिन सर ही बताएंगे कि उन्होंने तो उन्हीं उन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए हमने कुछ आपको पॉइंट्स मैं आज आपको देने वाला हूं, सर देने वाले हैं कि कैसे आप तैयारी करो। ठीक है, लीजिए सर, आप सर वो बताइए RMS का पेपर में कैसे कैसे मैच हुए।
आ, सर RMS के पेपर में हमारी एक वीडियो है, कौन कौन से क्वेश्चन, पूरे लगभग लगभग 50 क्वेश्चंस में से हमारे 35 क्वेश्चंस तो लगभग आपके यूट्यूब से डायरेक्ट मैच हो गए हैं। जो सर क्वेश्चन मैच नहीं हुए वो हमारा सर जो पैक था, RMS का भी पैक था, वहां से बच्चों के मिले, हाँ सॉरी पैक था, वहां से आए।
शौर्य पे
और लाइव क्लास से, लाइव क्लास में आप देखोगे मैम ने और मैंने दोनों ने तीन से चार चार बार क्वेश्चन को टिक किया है। ये ये बच्चों को एकदम बिल्कुल हटा के भेजा था हम लोगों ने कि यहाँ है, समझाया भी था अच्छे से, तो वो तो आप उसमें वीडियो से देख लेंगे। फिलहाल देखो सर, यहाँ पे आपने भी एक बात करी कि भाई दस दिन में ऐसी कोई रणनीति, मतलब दस दिन में कोई ऐसी जादू की कोई जड़ी तो है नहीं कि आपको हम लोग ऐसा दे देंगे कि भाई दो सौ साठ सत्तर नंबर ले आओ, ऐसा तो कुछ है नहीं। पर एक बात जरूर है, यहाँ पे हम एक ऐसी तरकीब जरूर आपको बता देंगे कि आपके मान के चलो दो सौ नंबर आ रहे हैं सर, दो सौ पच्चीस आ जाएंगे, दो सौ तीस आ जाएंगे, भाई बीस तीस चालीस नंबर का फर्क लग जाएगा। और सर एक नंबर भी मायने रखता है, एक नंबर भी मायने रखता है भाई, पाँच छः दस नंबर की बात नहीं कर रहा हूं, बीस से पच्चीस नंबर का फर्क लगेगा इस वीडियो से अगर आपने ये जो हमारा स्ट्रेटेजी है फॉलो करी। चैनल को देख लो भाई एक बार और सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आप लोग देखो अब बच्चे क्या करते हैं, देखो आप बच्चों ये देखो, आप लोग सोचते हो भाई चैनल को सब्सक्राइब करेंगे कहीं में, फिर बाद में क्या होता है सर, बाद में पेपर देने जाते हैं और सर पकड़ के बैठ जाते हैं कि काश वो कर लिया होता, और फिर वो गलती का उनको पछतावा होता है सर।
हाँ, तो इसलिए अभी जो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए हम जो बात बोल रहे हैं भाई लोग कर रहे हैं तभी आपको भी करना है। दूसरी बात, जो हमारे मॉक टेस्ट, जो मॉक टेस्ट करवा रहे हैं हम भाई, लाइव प्रैक्टिस करवा रहे हैं, लाइव, ऐसा कोई नहीं करा रहा, ठीक है। वही क्वेश्चंस लेकर आ रहे हैं जो पेपर में आने वाले हैं, कहीं आसमान से क्वेश्चन नहीं आते, यहीं से बुक से ही मिलते हैं, लेकिन वो छांटने पड़ते हैं, टीचर्स को मेहनत करनी पड़ती है, वो टीचर्स मेहनत कर रहे हैं, क्वेश्चन छांट रहे हैं, तभी आपके पास एक बेस्ट जो है पैक लेकर आ रहे हैं, ठीक है। मैं बताऊंगा उस पैक के बारे में भी जिसमें हमने जो है नंबर ऑफ क्वेश्चंस दिए हैं, जिनके लिए तो मारामारी मची हुई है और काफ़ी कोर्स मतलब वो सेल आउट हो रहा है, काफ़ी बच्चे उसमें एनरोल कर रहे हैं, तो उसके बारे में बताएंगे वीडियो के अंत में, नहीं बताएंगे, बीच में ही बता देंगे, जिससे कि आपको आप उसके बारे में देख सके। चलो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। GEOMETRY SCHOOL सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है अभी preparation करने के लिए, sainik school के लिए, नवोदय स्कूल, आरआईएमसी और RMS के लिए। तो सर हम नेक्स्ट पॉइंट पर बात करते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी। तो सर इसमें हम क्या-क्या बात करने वाले हैं?
भाई देखो, जो आज की वीडियो की सबसे इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी है, जो आपके एग्जाम को एकदम एकदम ऐसा कर देगी, आपको बिल्कुल रिलैक्स बैड पोजीशन पे ले आएगी। हाँ भाई मैं खुश, इतना इतने अच्छी स्ट्रेटजी, इसको तो करेंगे हम बाद में, इसमें शुरू में नहीं बताएंगे सर, इसको रखेंगे सर बाद में, क्योंकि उसमें सर फिर बच्चे क्या करते हैं, फिर लापरवाही कर जाते हैं। भाई ये तो बताएंगे सबसे बाद में हम लोग, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। हाँ भाई देखो, एक पहली स्ट्रेटेजी नंबर वन, हम पॉइंट नंबर वन पे आ चुके हैं, आपको दिख रहा होगा क्या है, प्रॉपर टाइम डिस्ट्रीब्यूशन। हाँ, proper time distribution for each subject. अब, अब बच्चों ये बताओ, मैथ्स डेढ़ सौ नंबर का है, वन फिफ्टी मार्क्स का, इंग्लिश लैंग्वेज या लैंग्वेज जिसको कहूँ हिंदी इंग्लिश जो भी अटेम्प्ट करेंगे आप, तेलुगु मलयालम सब अलग अलग लैंग्वेज अटेम्प्ट करते हैं इसमें। पता है आपको हिंदी और इंग्लिश ही नहीं होती, भारतीय संविधान में बाईस आपके शेड्यूल लैंग्वेज हैं, बाईस भाषाओं में आता है पेपर, अलग अलग जगह की अलग अलग होती है। तो इसीलिए ध्यान रखना कि, कि इसमें क्या है भाई, आपका अलग अलग वेटेज है। पचास नंबर का लैंग्वेज, पचास की जीके, आपका पचास की रीजनिंग, और फिर क्या है बाकी, बाकी में आपका है डेढ़ सौ नंबर का मैथ। तो बच्चों आपको ये ध्यान रखना है कि डेढ़ सौ नंबर का मैथ है तो आपको टाइम क्या करना है, उसी अकॉर्डिंग देना है। सर बच्चे आ, आप भी सर नोट करेंगे कि बच्चे क्या करते हैं रीजनिंग पे, कोई कुछ बच्चे क्या करते हैं सर जीके जीके पढ़े जा रहे हैं, मैथ का ध्यान ही नहीं सर उनको।
हाँ। तो देखो मैंने सबसे पहले इसलिए ऊपर सर मैथ्स लिखा, मैथ्स में 150 मार्क्स है, 50 क्वेश्चन आएंगे बच्चों, और जो ये 3 मार्क्स के हैं, ठीक है, 150 ये सबसे स्कोरिंग है। इसको, इसमें आपको फोकस करना है कि कितने नंबर मुझे मिनिमम लेकर चलने हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। जितने मैक्सिमम क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करोगे, उसमें डिफरेंट डिफरेंट तरीके होते हैं आंसर देने के। भाई आप सॉल्यूशन निकालोगे। आ, सर अब की बार अभी हमारे यहाँ से एक बच्चा था, तो, आ, उसको ना सुबोध सर ने और डिम्पल मैम ने बताया कि आपको ना पेपर में, वो कहने लगा सर मैं ना बहुत बार जल्दी जल्दी में टिक कर देता हूँ कि ये सही होगा, लेकिन वो बाद में गलत निक-, निकलता है।
हाँ, हाँ।
उन्होंने बोला उसको कि नहीं भाई, पहला चांस तो ये कर कि ऑप्शन को देख ही मत, पहले सॉल्यूशन निकाल। तो उन्होंने सोल्यू-, उसने सॉल्यूशन निकाला। वो कह रहा है सर मैं सारे क्वेश्चन, और पता है 49 मार्क्स आ रहे हैं उसके, RMS में 49 मार्क्स आ रहे हैं, उसने एक भी ऑप्शन नहीं देखा।
हाँ, हाँ।
लेकिन जब वो कुछ क्वेश्चन में उसने ऑप्शन देखकर भी किए, वो बाद में किए, लेकिन सबसे पहले अपने आप को दिमाग में हाँ ये आंसर होगा बिल्कुल, उसमें उसके अंदर क्या हो जाता है फिर कंफर्मेशन आ जाती है कि हाँ ये आंसर होगा।
होगा।
तो इस तरीके से उसने बहुत ही अच्छे तरीके से प्रैक्टिस की। ये कैसे आई, ये जो उसके अंदर कॉन्फिडेंस आया वो प्रैक्टिस से आया सर।
वो, वो, वो सर इसमें, सर इसमें सर ने बताया भी देखो, अब देखो वो जो, जो बच्चा ऑप्शन के पेपर में एमसीक्यू फॉर्मेट के पेपर में बिना ऑप्शन देखे मार्क कर रहा है तो कितनी तैयारी करी होगी, हजारों क्वेश्चन निकाले बैठा है बच्चा, दिन रात 200 200 300 300 400 400 क्वेश्चन निकालता है।
बिल्कुल
ऐसी तैयारी आपको करनी है। और सर ऐसी तैयारी मुझे लगता है सर हमारा प्लेटफॉर्म इसके लिए
हाँ, इस, इसकी तैयारी करने के लिए आप GEOMETRY SCHOOL जो हमारी ऐप है उसको डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें हमारे लाइव क्लास जो कोर्सेज हैं, रिकॉर्डेड कोर्सेज हैं, उनको ज्वाइन कर सकते हैं। और जो उससे भी आगे आना है तो आप हमारे हॉस्टल ज्वाइन कीजिए, जहां पर आपको Nitin sir, Subodh sir, Dimple ma'am, Mahima madam आपको वो उस तरीके से तैयारी कराती हैं, उस तरीके से तैयारी कराते हैं कि बच्चा भूलता नहीं है। आप क्वेश्चन को पूरा नहीं बोल पाओगे, answer with reason, answer with reason. जो दानिश बच्चा है सर, वो जिस दिन हम पेपर दिलवा के आए थे, वो किस तरीके से उसने आंसर को मतलब बातों का जवाब दिया।
भाई देखो ऐसा नहीं है कि भाई सिर्फ सिर्फ एक आंसर मार्क कर दिया ए बी सी डी, ऐसे याद नहीं होते यहाँ पे। बच्चा बिल्कुल लॉजिक के साथ याद करता है, एक तरीके से तमीज़ से याद करता है और प्रेशर भी नहीं लेता एग्जाम में। सर ऐसे बिल्कुल पेपर उसके लिए सर मजाक सा बन जाता है। जब अभी जो हमारे RMS में बच्चे गए हैं, अब तो रिजल्ट आने पे ही बोलेंगे हम लोग क्या बोले पहले, ठीक है, लेकिन जब वो एग्जाम में थे सर उनके लिए उनको ऐसा बता रहे थे सर बच्चे की सर ये क्या पेपर आया है, ये हमारे लिए कुछ पेपर ही नहीं है, क्योंकि सर करीब सौ, सौ महामोक यहाँ से दे के गए थे सौ महामोक यहाँ से देके गए थे, नाइट टेस्ट, इतनी सारी चीज करके गए थे, तो वो सारी चीज थी, बहुत लंबा था सर।
सर उसमें तो मुझे एक बात बड़ी हंसी आती है, जब, जब उससे बात कर रहे थे हम एक बच्चे से, तो बोलता है, हमने कहा यार ये क्वेश्चन तो हमने नहीं कराया। नहीं सर कराया था उस पेज नंबर पर और लेफ्ट साइड में आपने ये क्वेश्चन को गोला किया हुआ था, मतलब आपने इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाया था।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल
सर वो जो, जो बच्चे,
भाई देखो, हाँ हम लोग क्या करते हैं, सीट दे देते हैं बच्चों को, शीट डेली डीपी जिसको बोलते हैं DPP, daily practice paper, sheet मिलती है। तो शीट में कुछ क्वेश्चंस को स्टार मार्क करके अलग से सर्कल किया जाता है, अंदर किया जाता है। तो जैसे हमारे हम लोगों ने दिया उनको, हम लोग भूल गए, मैं, मैंने स्पेशली उनको दिया था, मुझे याद नहीं रहा कौन सा दिया था। तो मैंने कहा भाई ये क्वेश्चन तो मैंने नहीं कराया आप लोगों को। कह रहे नहीं सर, फला नंबर सीट पे आपने वहाँ कराया, सीट नंबर ट्वेंटी वन के इस पेज पे है ये क्वेश्चन। तब मैंने देखा वाकई में वो सही था। मतलब इतनी सिंसियरिटी के साथ तैयारी करते हैं बच्चे भी, हम टीचर्स भी, सब सब लोग मेहनत करते हैं, बच्चे भी, उसका रिजल्ट भी आपको आना।
सर मैथ्स की हमने बता दी उनको, जीके के लिए थोड़ा सा बताइए आप, जीके इंग्लिश और रीजनिंग के लिए।
हाँ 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 देखो भाई मैथ्स के लिए एक इसमें और पॉइंट ऐड कर दूं, हमारी one of the most experience teacher Sonia ma'am, पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है पीजीटी मैथमेटिक्स, उनके पांच मॉक टेस्ट आ रहे हैं यूट्यूब पे फ्री, फ्री है, कोई पैसा नहीं। कभी सोचो कि पैसे पैसे, सर बच्चे कहते हैं सर फ्री दो फ्री दो, भाई हम तो इतना फ्री दे रहे हैं, आप पढ़ोगे कब?
हाँ
ये सर पढ़ने में थोड़ी लापरवाही हो रही है सर।
हाँ सर देखो, हाँ कुछ लोग ढूंढते हैं फ्री फ्री, हालांकि देखो गुरु को दक्षिणा देनी चाहिए, गुरु की दक्षिणा के बिना जो है वो जो शिष्य है वो अ, मतलब फल अच्छी तरह फल नहीं पाता। इसके लिए आपको ध्यान रखना चाहिए बच्चों को भी और मम्मी पापा को भी, ठीक है। चलो, लेकिन हमने तब भी आपकी जो डिमांड थी उस पर हम जो है मॉक टेस्ट लेकर आए हैं, बिल्कुल फ्री हैं। सोनिया मैम दे रही हैं, नितिन सर दे रहे हैं, डिम्पल मैम दे रही हैं, महिमा मैडम दे रही हैं, सारे जो भी टेस्ट हैं, जो जो जिसके सब्जेक्ट एक्सपर्ट हैं वो उनके मॉक टेस्ट फ्री यूट्यूब पर दे रहे हैं। लगाओ उनको, देखो आपके कितने मार्क्स आते हैं, ठीक है। लेकिन हमने दे दिया, आपको करना भी तो है, वो आपको करना है तभी आप रिजल्ट लेकर आ पाओगे।
सर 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 इसमें देखो भाई पच, ये पांच पांच मॉक टेस्ट है, इनको अटेम्प्ट कर लेना, यूट्यूब पे है, शेड्यूल है उनका, शेड्यूल अपडेटेड है। अब बात करते हैं जीके की। सर जीके का कोई सिलेबस नहीं है, आप पता नहीं कितने हजार दस हजार क्वेश्चन याद करने पड़ जाए, बच्चे पागल हो जाते हैं। लेकिन ये हर जगह है, हमारे चैनल पे नहीं, हमारे प्लेटफॉर्म वाले बच्चों के साथ नहीं। जो पहली वीडियो आई थी, कवच ले लो, संकल्प ले लो, करंट अफेयर ले लो, या इसके अलावा में हम लोगों ने जितनी भी सीरीज निकाली है, महायज्ञ ले लो, सबसे क्वेश्चन डायरेक्ट हिट हुए हैं और ये बच्चे भी जानते हैं। इस बार फिर हमारी एक सीरीज आई है, पंद्रह प्रीमियम मॉक टेस्ट। बच्चों ये आपको एश्योरेंस देते हैं, अगर आपने पंद्रह प्रीमियम मॉक टेस्ट को तमीज़ से, एक टाइम शेड्यूल से, एक डिसिप्लिन से लगा के अच्छे से दे के और विदाउट चीटिंग। सर बच्चे क्या करते हैं सर, आजकल एक ये भी फैशन चल गया है कि बच्चे क्या करते हैं, गूगल सर्च करके आंसर देते हैं, मेरा आंसर ए, मेरा आंसर बी। भाई ऐसे तो कुछ भी नहीं होने वाला। ये तो सर बहुत चला हुआ है, गूगल सर्च करके ए बी सी डी। मैं ऑनेस्टी की बात कर रहा हूँ बच्चों, इनोसेंस की बात कर रहा हूँ, जो बच्चे मेहनत से देंगे पेपर, सही ईमानदारी से स्कोर देंगे, तो बहुत सारे क्वेश्चन हिट करेंगे। देखो भाई जीके हो गया, इंग्लिश के आपको फाइव प्रीमियम मॉक मिलेंगे, वहां से तैयारी करना बिल्कुल। और रीजनिंग में भी आपको फाइव प्रीमियम मॉक मिल रहे हैं, ये सारे फ्री हैं। तो आपने एक बात नोट करी कि फिफ्टी परसेंट में मैथ है और फिफ्टी परसेंट में बाकी सब्जेक्ट है। तो आपको टाइम क्या करना है, टाइम मैथ में fifty percent means one ratio one, बाकी मैं अदर में लिख रहा हूं मैं, वन रेशो वन हो गया, ठीक है। आधा टाइम आप मैथ को देंगे और आधा टाइम बाकी तीनों सब्जेक्ट को देंगे। ऐसा मत करना कि पता जीके ही पढ़े जा रहे हैं, पचासी नंबर की आएगी जीके, ज़्यादा नहीं आने वाली, पढ़ देखनी है लेकिन, लेकिन आपको एक लिमिटेड टाइम में। तो सर टाइम डिस्ट्रीब्यूशन का तो ये हो गया। अभी अगले, अगले पॉइंट पे चलते हैं। Do not cover too much content. Sir आजकल बच्चे क्या करते हैं, यहां से पढ़, किताब से पढ़, एस चांद, आर डी शर्मा, पता नहीं कितनी किताबें हैं, फिर नोट्स भी हैं और ऑनलाइन कोर्स भी है, ऑफलाइन कोचिंग भी है, और फिर आखिरी में कहते हैं कि पता नहीं क्या हो गया, कुछ भी नहीं समझ में आया, कोई भी क्वेश्चन नहीं आया।
हाँ सर ने बात अच्छी बोली, do not, uh, cover too much content. बच्चों कंटेंट में जो है जीके, जीके कोई लिमिट नहीं होती, जीके कोई लिमिट नहीं होती। लेकिन सर मैं इसमें आप बता-, बताना चाहूँगा, हमारा मोस्ट सेलेबल जो कोर्स है, जो सबसे ज़्यादा बच्चे पसंद करते हैं सबसे ज़्यादा, और वो हालांकि पता क्या है, इसके लिए मेहनत चाहिए। वो ऑल ओवर, अ, आप गूगल, गूगल करना, गूगल बाबा, गूगल पे ढूंढ लो, सब मिलता है। गूगल पे जीके का course with recorded with topic wise quiz एक ही है GEOMETRY SCHOOL के पास, और कहीं नहीं है। आप ढूंढना GK course for Sainik School, सिर्फ GEOMETRY SCHOOL के पास है। उसके लिए मेहनत लगती है, उसके लिए कंटेंट तैयार करना पड़ता है, तो वो इसलिए आप उसको भी ले लो ना, एक लिमिटेड और एक प्रॉपर पुख्ता, उसमें से क्वेश्चंस आते हैं, ऐसा नहीं है। तो इसलिए do not cover too much content में जो सर ने बात बोली बहुत अच्छी बात है। आप उसमें बहुत ज़्यादा मत पढ़ो, जो सिलेबस वहाँ से है, उम, जो sainik school ने सिलेबस दिया हुआ है उसमें एक तरीके से ncert और जो रिलेटेड टॉपिक्स हैं वो पढ़ो, उससे ज़्यादा मत पढ़ो। अगले टॉपिक पे चलते हैं सर। अगला पॉइंट जो है इसमें, हाँ तो सर, अ, हमारा जो अगले साल के लिए कुछ, अ, पेरेंट्स जो हैं, हो सकता है जिनके पास एज है तो वो फिर से भी करके देखेंगे, या कोई अब की बार जिसने दिलवाया हो, अ, लेकिन उसकी एज ना हो, लेकिन अब अगली बार एज हो। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी जो फोर्थ में भी देने जाएंगे, फिफ्थ में वो फाइनल करेंगे, तो वो हमारा लाइव बैच ज्वाइन कर सकते हैं। Target Sainik School for 2023 and 24, उसके रजिस्ट्रेशन ओपन हो गए हैं, दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। Eight zero eight double one और eight zero one four to और seven zero triple eight two seven triple one, या सीधी आप हमारी ऐप डाउनलोड कर लें, वहाँ पर आपको दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। Live batch toppers pro and crack Sainik School exam with flying colours. अगर टॉप करने का जज्बा है तो तभी यहाँ आना। इसका मतलब है नंबर ऑफ क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराए जाते हैं। आप जो लाइव बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी आप हमारे लाइव बैच ज्वाइन कर लें, जो कि जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगे, जिससे इसके लिए जल्दी से जल्दी आप रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए, लिमिटेड सीट्स हैं। और जो बच्चा हॉस्टल के लिए चाहता है तो वो हॉस्टल के लिए भी इन्हीं नंबरों पर कॉल करें और जो है आप विजिट करें और हमारे जो टॉप एक्सपर्ट फैकल्टीज़ हैं उनसे डायरेक्ट वन टू वन बात करें और आप खुद डिफरेंस फील करेंगे।
ये भाई अगला अगला पॉइंट आ गया है, देखिए, choose the isolated place for study. बच्चों क्या होता है कि देखो भाई, मैं ये नहीं कहता हर बच्चे घर पे बहुत सारा स्पेस है और बहुत सारा स्पेस चाहिए भी नहीं सर, एक कॉर्नर चाहिए, एक कॉर्नर चाहिए, एक शांत जगह चाहिए।
हाँ।
आपको क्या करना है, जो भी आप अपने मोबाइल से, लैपटॉप से या कंप्यूटर से देखते हैं, तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि अपनी पूरी फैमिली मेम्बर्स के साथ इस चैनल को या जो भी हमारा कंटेंट, जो भी हमारे मॉक टेस्ट आ रहे हैं यूट्यूब पे, जो भी फ्री में कंटेंट आ रहा है यूट्यूब पे जितना भी, उसको एक मूवी के शो की तरह मत देखिए। आप क्या करते हैं, मम्मी भी बैठी है, फादर भी बैठे हैं, सिस्टर ब्रदर सब बैठे हैं, रिलेटिव भी बैठे हैं, दोस्त भी बैठे हैं, और उसमें एक शो चल रहा है। उससे क्या होगा भाई, क्या वे सारे जितने भी आपके साथ बैठे हैं वो सारे एग्जाम देने जाएंगे? कोई नहीं जाने एग्जाम देने। हाँ जाएंगे आपके साथ सेंटर तक, दरवाजे तक, अंदर कौन जाएगा? अंदर जाओगे आप। और फिर जब आपका रिजल्ट आएगा, बच्चों ध्यान रखना इस बात को, अगर आपके मार्क्स आए अच्छे तो फिर सब कहेंगे हम भी गए थे साथ, ठीक है।
हाँ, हाँ, हाँ।
और सर और, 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 और मार्क्स आए बेकार, फिर क्या कहेंगे, हम तो दरवाजे तक ही गए थे, करके तो तुम ही आए थे जो करके आए थे।
बिल्कुल, हमारा हमारा काम तो भाई तुम्हें पढ़ाना है, हमारे काम तो सिर्फ मतलब तुम पढ़ना तो तुम्हें ही है।
<laughs>
ये ये इस इस तरीके के डायलॉग्स होते हैं उसके बाद। लेकिन पहला जो उससे पहला का जो पड़ाव है, उसमें जो सीढ़ी है उस पर भी काम करना पड़ता है दोनों लोगों को मिलकर। उन्हें भी आपको एक आइसोलेटेड जो है प्लेस देना होगा जिसमें आपका स्पेस हो, जिसमें आप तैयारी करें। और इसके साथ सबसे ज़रूरी मैंने जो कुछ चीज़ें लिखी हैं, जैसे आपने पहले भी बताया था एक वीडियो मुझे याद है, टेबल चेयर, ये बहुत ज़रूरी है सर।
हाँ, बहुत जरूरी
ये टेबल चेयर ये होता है ना कि चलो बेड पे बैठ के पढ़ लिए और आ, मतलब कहीं पर भी बैठ के पढ़ लिए। मैं कहूँगा सर एक प्रॉपर टेबल चेयर और उसमें जो भी उस बच्चे का एक कॉर्नर होना चाहिए, मतलब स्टडी कॉर्नर,
सर, इस, इसमें सर सही कह रहे हैं सर। देखो बेड में पता क्या होता है, बच्चा धीरे से तो पहले कमर लगाएगा, फिर वो बेड के नीचे की तरफ चलेगा, फिर कंबल ऊपर की तरफ आना शुरू होगा, धीरे धीरे सर कंबल ऊपर आ जाएगा, वो कंबल के नीचे और बंदा बच्चा अंदर।
बच्चा अंदर।
हमारे, मैं बता दूं अभी कल सर, कल ही की बात है, मैं राउंड के लिए गया होता रात को बच्चों के हॉस्टल में। सर बच्चों ने क्या बात करूं, जैसे ही मैंने आ, उसमें डोरमेट्री में अंदर कदम रखा, बच्चों ने क्या किया, मैंने एक बच्चे पे मेरे ध्यान था, तीन चार बच्चों ने सर क्या किया, नोट्स उठा लिए एकदम से, और नोट्स उठा के ऐसी नजरें गड़ा ली जैसे वो उसको पढ़ रहे हैं। लेकिन उनका सर दुर्भाग्य ये रहा कि वे नोट्स दूसरे सब्जेक्ट या दूसरे बच्चे के उठा लिए। और सर फिर होना क्या था, मैंने पूछा भाई ये किसके नोट्स हैं, फिर उन्होंने बताया, जब उनको डांट मिली, कहला सर आपको देखते ही हमने एकदम से नोट्स उठा लिए। तो मतलब ये देखो, जब हॉस्टल में इतनी लापरवाही हो जाती है तो ये कंबल वाली बात को आपको ध्यान रखना है भाई। और दूसरा टेबल चाहिए, रजिस्टर, हाँ रजिस्टर भाई देखो ये बात, ये बात टेबल चेयर के साथ रजिस्टर। पेरेंट्स को सर क्या करना है, देखो सर बहुत सारा ये डाउट आता है कि मैं तो अनपढ़ हूँ, पेरेंट्स कहते हैं सर हमें तो इतनी एजुकेशन नहीं, हम क्या करें। एक तरीका आपको रामबाण बता रहा हूँ, रामबाण तरीका है, इसको पेरेंट्स अगर अपना लेना कोई दिक्कत नहीं। सुबह उठिए, अपने बच्चे का रफ रजिस्टर लीजिए, जो मम्मी पापा वगैरह जो भी है उस पर खाली पेज पे साइन मार दीजिए, और शाम को, शाम को बता रहा हूं, ये देखिए उसने कितने पेज भरे हैं, बस आपके बच्चे का तोड़ निकल जाएगा वहीं पे।
बिल्कुल बिल्कुल।
सर मुझे नहीं लगता फिर कोई डाउट रह जाएगा सर।
ये सर हम बिल्कुल आपने सही बात बोली, ये हम हमें भी दस साल का एक्सपीरियंस हो गया पढ़ाते पढ़ाते, तो इस सबसे सबसे सटीक तरीका होता है ये। ये ना मतलब जो बच्चा बदमाशी कर ले, चाहे उसे कुछ आता हो या ना आता हो, आप उसके उस पर भी यही खाली पेज पर एक साइन कर दे, भाई उससे आगे मुझे तो इससे आगे चाहिए, मुझे इससे पीछे कुछ नहीं चाहिए, मुझे इससे आगे बताना है कि, कि हम ये भी देखेंगे तूने क्या लिखा।
हाँ। हाँ। हाँ।
ये होता है कि मतलब कुछ बच्चा कोई कुछ नहीं कर रहा, उसके लिए तो ये होता है कि भाई कितने पेज भरे उसके तेरे पेज गिन लूंगा।
हाँ।
जो बच्चा पढ़ने वाला उसका देख लेंगे कि हाँ तुमने क्या क्या कंटेंट क्या किया।
क्या क्या किया, बट बट सर देखो अगर जिसने पेज भरे हैं तो कुछ ना कुछ बच्चा करता ही करता ही है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये रामबाण हमने आपको बताया भाई, देखो इस तरह की चीजें आपको मिलती रहेंगी। तो आइसोलेटेड प्लेस आपको चूज करना। आगे देखते हैं अगली स्ट्रेटेजी क्या है। Our recorded courses most concise and accurate syllabus. Sir ने भी आपको बताया कि अगर गूगल पे सर्च करोगे तो सबसे बेस्ट निकल के आएगा। सर ऐसे में क्या होता है कि अभी क्या होता है कि एकदम से इतना सिलेबस कैसे कवर करूं, बच्चा घबरा जाता है और उसके हाथ पैर फूल जाते हैं और फिर वो क्या करता है, पढ़ना ही बंद कर देता है कि यार मेरा जब भी नहीं होना, जब भी नहीं होना, मैं क्यों पढ़ूं, इससे अच्छा तो मैं मजे करूं। लेकिन अभी भी आठ सात दस दिन में आप अगर हमारे रिकॉर्डेड कोर्स को करेंगे, और इसमें परमवीर कोर्स है भाई, देखो परमवीर कोर्स को परचेज करो। आ, वीर, वीर पैक को तो अब परचेज करने से आपको दिक्कत आएगी क्योंकि वो कल सर दो तीन दिन से आउट ऑफ स्टॉक चल रहा था, फिर उसका हमने स्टॉक बढ़ाया, उसमें पचास हमने सीट और करी फिर, लेकिन अभी भी मुझे लगता है वो एक्सपायरी की तरफ ही चल रहा है अभी भी, उसे देख लेंगे। लेकिन परमवीर अभी है, परमवीर को आप अवेल कर लो, ये आपकी पूरी तैयारी करा देगा आठ से दस दिन में, आपके नंबर बीस पच्चीस तीस चालीस यहाँ से भी बढ़ जाएंगे।
हाँ, परमवीर कोर्स जो है आपका जीके के लिए बोलते हैं ना, अभी लास्ट पॉइंट पे क्या पढ़ें और बिल्कुल कंसाइज प्रिसाइज क्या पढ़ें, तो आप परमवीर कोर्स को ले सकते हैं। परमवीर कोर्स जाइए, परमवीर कोर्स को आप अवेल कीजिए। कुछ आपको प्रॉब्लम हो तो आप हमारे दिए गए नंबर पर कॉल करके आपको सारी इन्फॉर्मेशन उसमें दे दी जाएगी। ठीक है, अब आगे हम ये सर इनके बारे में सर बताएंगे आपको, बैच कौन कौन से चल रहे हैं, क्या क्या इनमें करना है।
ये भाई देखो हमारे तीन हॉस्टल बैचेज है, तीन हॉस्टल, हॉस्टल बैचेज है। RMS के लिए हमारा सफलता बैच है, नेक्स्ट ईयर के लिए हॉस्टल बैच है, एक जनवरी से क्लास स्टार्ट हो जाएगी। ट्वेंटी फाइव सीट्स है बच्चों, एक एंट्रेंस आपको देना होगा तब आपको सिलेक्शन होगा। अगर मैं बात करूं आरआईएमसी के लिए, जो जून में एग्जाम आ रहा है आरआईएमसी का, बहुत बड़ा एग्जाम है, सबसे बड़ा एग्जाम यही है, उसके लिए हमारा टारगेट बैच हो गया और कर्तव्य बैच हो गया हमारा sainik school के लिए नेक्स्ट ईयर के लिए। ये सारे हॉस्टल बैचेज है। तो आपको क्या करना है भाई बच्चों, इनके लिए एनरोलमेंट करके अपनी सीट को कंफर्म कर लो और एंट्रेंस दो।
हाँ सर, ये मैं एक बार जानना चाह रहा था, ये सीट वाला मैटर आपने बताया, ये कंफर्म है ना? 25 सीट का मतलब 25 सीट है, 26 भी हम इसमें नहीं रख रहे हैं क्यों?
सर इसमें, इसमें सर इसमें दो तो सर, दो तो हमारे फेल हो चुके हैं सर बच्चे। हाँ। सर, सर के पास सुबह सर के पास आए थे एडमिशन देने, उनको, उनको जोड़ना घटाना ही नहीं आ रहा था। तो भाई देखो वो आए थे टारगेट बैच आरआईएमसी के लिए, हमने ऑनेस्टली मना कर दिए, हमने उनको धोखे में नहीं रखा, नहीं हो पाएगा आपका सिलेक्शन। उस वो, वो 25 से ही बाहर हो रहे हैं सर।
हाँ, तो इसलिए मतलब वो लिमिटेड है, तो इसलिए जिन, जिन बच्चों को भी अपना कराना है, मम्मी पापा को कराना है, तो वो भाई एक बार बात कर लें और हॉस्टल विजिट करें, ठीक है, जिससे कि आप अपनी सीट बुक हो जाए। आपका बेसिक टेस्ट होगा, बेसिक कैलकुलेशन का, बेसिक लेवल का टेस्ट होगा और वो आप क्लियर करते हैं तभी आपको हॉस्टल में एडमिशन होगा। और फिर हम देखते हैं हम और आप मिलकर किस तरीके से बच्चे को सिलेक्शन की ओर लेकर जाएंगे। अगला है set time table for YouTube mock test. जैसे सर ने बताया हमारे मैथ्स के, मैथ्स के कितने आ रहे हैं सर?
फाइव
5। मैथ्स के 5 मॉक टेस्ट कौन दे रहे हैं? सोनिया मैम, ठीक है। जीके के
मैं और डिम्पल,
हाँ नितिन सर और डिम्पल मैम दे रहे हैं। कितने हैं सर ये?
ये पंद्रह है सर,
ये देखो, ये देखो भाई, ये देखो यहाँ पर 15 मॉक टेस्ट कम नहीं होते। 15 मॉक टेस्ट का मतलब है आ, कितने क्वेश्चन, 15 इंटू ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो ये आपके थ्री सेवेंटी फाइव के आसपास क्वेश्चन हो जाएंगे प्रैक्टिस करने के लिए जीके में। उसी तरह रीजनिंग, रीजनिंग आपका, रीजनिंग के लिए दे रहे हैं हाँ 5 मॉक टेस्ट, 5 मॉक टेस्ट आपके रीजनिंग के हैं और इंग्लिश के इसी तरह 5, इंग्लिश के भी 5 मॉक टेस्ट मिल रहे हैं बच्चों।
पाँच मॉक्स है सर, और हिंदी भी है सर, हिंदी भी है फाइव सर।
हाँ हिंदी, हिंदी का जो है आपका 5 मॉक टेस्ट। तो भाई और तरीका, सबसे बेस्ट तरीका आप कहते हो फ्री, फ्री ले लो भाई, फ्री। देखो ये, ये मिल रहा है यहाँ पर आपको कंप्लीट चीज़ें। इसमें आप क्वेश्चन को पढ़ो, अपने आप सोल्व करो, वीडियो को पॉज कर लो क्वेश्चन को सोल्व करते टाइम, और फिर अपना, अपना रिजल्ट देखो। तो इस तरीके से आपको आ, मतलब पूरा मॉक टेस्ट आपके सामने आ जाएगा, आपकी किताब जो है पूरी चिट्ठी जो है वो खुल के सामने आ जाएगी, आप क्या कर रहे हो, आप मजाक कर रहे हो या पढ़ाई कर रहे हो, बिल्कुल रिलेटेड टॉपिक। और फिर मैं बता रहा हूँ ये वीडियो के बाद फिर एक वीडियो और आएगी जिसमें आपको ये ये, ये आएंगे कि इनमें से क्या क्या आया है। फिर मिलेंगे हम आपके साथ, तो इसलिए इनको मत छोड़ना। इसके लिए चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि और लोगों को बताएं जो बच्चे और तैयारी करना चाहते हैं कि भाई यहाँ से पढ़ लो, यहाँ पर पढ़ाई के मतलब इस तरह की वीडियोस के साथ साथ पढ़ाई होती है, ना कि सिर्फ यही यही वीडियोस मिलेंगी आपको। बहुत सारे चैनल ऐसे मिलेंगे जहाँ पर आपको सिर्फ हाँ ये बना दिया वो बना दिया इस तरह की।
सर इसमें सर आपने बहुत अच्छी बात कही सर, इसमें मैं आपको एक बार रोक के बताना चाहूँगा सर। देखो भाई बच्चों एक बात बताओ, चलो आपसे एक थोड़ी सी एक हम सीरियस बात करते हैं।
हम शुरुआत में आपसे कहते हैं कि आप क्या करो, चार पाँच छः चैनल से वीडियो देख के जाओ। आपने RMS में ऐसा किया होगा, आपने RMS में अलग अलग चैनल से वीडियो देखी होगी। अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, RMS में जो जीके आई थी, आप ऐसा करो कौन कौन सा क्वेश्चन कहाँ से कहाँ से आया था। हम लोगों ने तो अपना चैनल पे डाल दिया कि कौन सा क्वेश्चन कौन सी वीडियो से आया था। भाई आपने दुनिया भर की जो देख के गए थे, आप दस हज़ार क्वेश्चन पढ़ के गए थे, भाई ये देखो ना कि कौन से कौन से कहीं क्वेश्चन आया भी था क्या, या वैसे ही सिर्फ आप समुद्र में बह जा रहे हैं। फिर क्या करना है आपको, फिर समझ लो कि वो जो जहां से क्वेश्चन नहीं आया वही आपके लिए है डस्टबिन, उसको फेंक दीजिए और फिर आपको एक रिलेटिव कंटेंट की तरफ बढ़ना है। ये स्ट्रेटेजी को ध्यान रखना। सर इस, इसका तो सर मुझे लगता है ये तो कोई जवाब ही नहीं है भाई। देखो इसका, इसको सब मेरे पास इसके लिए कोई शब्द नहीं है। क्यों? हम लोगों ने सर 200 के लिए रखा था ये 200। देखो भाई हमारे होस्टिंग, हमने ऐसा ऐसी हमारी वीडियो भी आई कि हमारी जो होस्टिंग स्पेस है वो वेबसाइट को जो ट्रैफिक बहुत बढ़ गया था, उसमें क्या हुआ था, अटैम्प्ट करने में दिक्कत आ रही थी, साइट हैंग होने लगी थी, क्रैश होने के कगार पे पहुंच गई थी। तो लेकिन फिर हमने 200 का करा था सर। फिर जब देखा कि बच्चों की कॉल आने लगी कि नहीं सर कि अब तो आ, क्या हो रहा है कि सर दिक्कत हो रही है, बहुत लेट चल रही है सर साइट। फिर हमने पूछा अपने जो डेवलपर्स हैं, जो अपनी टेक्निकल टीम है, उन्होंने बताया कि सर आपका स्पेस कम पड़ रहा है, आपको स्पेस एक्सपेंड करना पड़ेगा। भाई क्यों? कि सर ट्रैफिक बहुत बढ़ गया। फिर चेक करा तो ओके ये वीर पैक की वजह से, क्योंकि हमने उसका परचेजिंग देखी। अब मैं आपको ये बता रहा हूँ पचास सर हमने फिर बढ़वाया था और पचास रुपये कर रहे थे। क्या सर ये फिर से फिर से बढ़ जाएगा? मुझे लगता है सर ऐसा।
हाँ सर, अब देखना पड़ेगा उसके लिए, क्योंकि ये जो वीर पैक है, वीर पैक में भाई हमने जिनको कोर्स दे दिया, जो बच्चे कर रहे हैं हम उनको दिक्कत नहीं होने देंगे ना, तो सर कराना तो पड़ेगा।
हाँ हाँ।
जो कोई भी लेगा, अब जो ले लेगा उसको मना नहीं है, लेकिन अब बात है उसके बाद की सर्विस की। अब जिसने पैसा दे दिया, जिसने कोर्स में वो जो क्वेश्चन कर रहा है उसको दिक्कत आएगी तो हम दिक्कत ऐसी नहीं आने देंगे, तो उसके लिए भी हम काम करेंगे। तो जो बच्चे चाहते हैं अभी भी वीर पैक ले लो, बहुत ही सस्ता है, बहुत ही अच्छा है, और मैटर दो तीन बुक ले आना अलग अलग से और उनसे कर लेना और हमारे वाले वीर पैक से कर लेना, आपको खुद डिफरेंट पता चल जाएगा कि कहाँ पर क्या अच्छा है। तो भाई आ, आ, अब तो मैंने ये सबसे ऊपर फीचर कोर्स में कर दिया है, GEOMETRY SCHOOL वेबसाइट खोलना, पॉपअप ओपन होगा, पॉपअप में सबसे पॉपअप पे क्लिक कर दोगे तब भी, पॉपअप क्लोज कर दोगे सबसे ऊपर our best course में परमवीर के लेफ्ट साइड में वीर पैक सबसे ऊपर दिखाई दे रहा है, सीधा वहां से रजिस्ट्रेशन करो और कोर्स को ले लो। एनरोल्ड कोर्स में आप कोर्स एक्टिवेट हो जाएगा। और लगाओ क्वेश्चंस, लगाओ प्रैक्टिस, जितने क्वेश्चन चाहो उतने प्रैक्टिस कर सकते हो, इतना मटेरियल हमने उसमें दे दिया है, ठीक है। तो वीर पैक को मत भूलना, वीर पैक को आज ही अवेल कर लो और प्रैक्टिस लगाओ अपनी, बिल्कुल सुटेबल और बेस्ट क्वेश्चन है सर उसमें। Next point, target RMS C CET exam 2023-24, जो बच्चे चाहते हैं तो वो अचीवर बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा लाइव बैच है अचीवर्स बैच, ठीक है, जिसके अंदर आपको इसमें भी लिमिटेड सीट्स हैं, आप रजिस्ट्रेशन करा लीजिए, रजिस्ट्रेशन कराकर आप अपनी सीट बुक कर लें, जिससे कि आप अपना तैयारी को फाइनल वो कर सके। नेक्स्ट ईयर दिसंबर में एग्जाम होगा। एक मैं बता दूं आपको, मैं उन बच्चों से, उन पेरेंट्स से काफ़ी खपा हूं जो फॉर्म भरने के बाद सोचते हैं कि अब क्या करूं।
सर सर ये सर फॉर्म भरने के बाद सोचते हैं सर अब क्या करूँ सर, मैं बताता हूँ क्या होता है सर।
फॉर्म
फिर क्या करते हैं, सुबह सुबह अपना कहते हैं बच्चों के लिए खाना बनता है, बनता है, गेट तक जाते हैं, गेट आने के बाद आते हैं, फिर मायूस सा चेहरा लटक जाता है उनका भी, और फिर और बच्चों को देखते हैं वहाँ पे, फिर उनको असलियत पता चलती है वहाँ सेंटर पे जाके। भाई ऐसा करते क्यों हैं आप लोग? अभी भी सर बहुत सारे आपके पास भी कॉल आती है, मैसेज आते हैं, कब आएगा फॉर्म, पता नहीं आपको कब आएगा फॉर्म।
हाँ।
मैं बताता हूँ आपको फॉर्म पिछले बीस सालों से, मैं बताता हूँ आपको कब आएगा फॉर्म। पिछले बीस सालों से, पिछले बीस सालों से एक ही महीने में फॉर्म आ रहा है, वही अप्रैल मई जून, और एक ही एक ही महीने में पेपर हो रहा है दिसंबर। बस कोरोना के टाइम को निकाल दो, पिछले बीस सालों से जब से ये सीईटी आया है हर दिसंबर को इसका एग्जाम होता है। लो बता दिया मैंने आपको। अब क्या करो, अब आप सो जाओ सुन के, अब सर सो जाना चाहिए इनको सर।
हाँ बिल्कुल। तो अब ये तो भाई सब फिक्स है, दिसंबर में पेपर होना है, आपको उसकी तैयारी करनी है। मेरे से फ़ोन करके ये पूछो सर कब से तैयारी शुरू करूं, मेरा बच्चा। कुछ पेरेंट्स सर ऐसे भी हैं जो सेकंड थर्ड क्लास में बच्चा है वो तब से भी सीरियस है, लेकिन हो सकता है फिर बाद में सो जाते हैं, फिर वो जागते हैं। तो लेकिन बात यह है कि आपको मिनिमम वन ईयर चाहिए प्रैक्टिस करने के लिए, क्योंकि बच्चा फिफ्थ क्लास में है, बच्चे का लेवल, मेंटल लेवल, बात मैं मेंटल लेवल की कर रहा हूँ, मेंटल लेवल थोड़ा सा मतलब उन जो उसकी एज है उसके अकॉर्डिंग होता है। क्वेश्चन आते हैं सेवेंथ और एट्थ स्टैंडर्ड तक के भी, सिंपल इंटरेस्ट है, कंपाउंड इंटरेस्ट है, रेशो है, जो बच्चे ने फिफ्थ में कभी पढ़ा ही नहीं होता फोर्थ में, तो इसलिए वो तो भाई उसको आगे मेहनत से पढ़ना ही पड़ेगा। तो इसलिए टाइम चाहिए, ना कि वो तुम्हारी एक जनरल क्लास नहीं है कि जनरल क्लास में बच्चा पढ़ रहा है। तो इसलिए जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी अपना बैच को ज्वाइन करें या अपनी पढ़ाई को स्टार्ट कर दें। नेक्स्ट पॉइंट है मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी। ये सर जो लास्ट में आपने बताया था उसके बारे में सर बताएंगे आपको, जो लास्ट में हमने छोड़ी थी।
भाई देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी हमने आपको बताया था कि आखिरी में हम ऐसी स्ट्रेटजी बताएंगे जो आपका काम बहुत आसान कर देगी। देखो स्ट्रेटजी क्या है, ध्यान से देखो। Not learn from many channels. बच्चे क्या करते हैं, देखो एक बात आप सिंपल सा लेके चलो, जैसे आप स्कूल में पढ़ते हैं और स्कूल में आपको क्या हो कि छः टीचर पढ़ाने लगे, एक महीने पहला टीचर आया, दूसरे महीने दूसरा, हर दो महीने बाद तीसरा, ऐसे आपने दस टीचर से पढ़ लिया, आ जाएगा रिजल्ट, आ जाएगा कुछ समझ में। यही कहानी है यहाँ पे भी। आपको क्या करना है, एक चैनल को चूज करिए और वो आपने चैनल एक को करिए, दो को। बच्चे क्या करते हैं, वहां से भी पढ़ रहे हैं, वहां से भी क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, मतलब एक मजे मजे वाले शो चल रहा है। आपको क्या करना है भाई, RMS का पेपर दे के आए थे आप, RMS का ज़्यादातर बच्चों ने पेपर दिया जो सैनिक का पेपर दे रहे हैं, आपने देखा नहीं क्या कौन से क्वेश्चंस किस, किस कहां से कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं, किस चैनल से क्वेश्चंस आ रहे हैं, जिस चैनल से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं वही समझ की वही आपका आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो आपको क्या करना है, इसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी ये है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पे क्लिक कर लो और एक चैनल को चूज कर लो। हम भी उनमें से एक हैं, हम नहीं कह रहे हम बेस्ट हैं, आप करोगे तय, आप देखोगे जो RMS में क्वेश्चंस आए थे या आरआईएमसी में प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हैं, आप जो भी एंट्रेंस टेस्ट देखोगे, RMS का पहले हुआ था, अभी भी RMS का हुआ, यूपी सैनिक का हुआ था, आरआईएमसी का हुआ था, सारे मैक्सिमम क्वेश्चंस हमारे चैनल से आते हैं और हम इसकी वीडियो भी बनाते हैं। हम लोग ऐसे नहीं कहते हमारे से आ गए सारे के सारे हमारे से आ गए। सर आजकल पता है क्या सर, एक बात, एक कॉमन सी बात चली हुई है, आ, बच्चे जैसे मान के चलो सब आते सबसे हैं, सब मैं भी कह रहा हूँ इस बात को, सब चैनल से आते हैं क्वेश्चन। क्या करते हैं जैसे सर हेडक्वार्टर याद करने हैं, सर 200 पेज की एक पीडीएफ निकाल के अपने चैनल पे हेडक्वार्टर ऐड कर देंगे, ये हेडक्वार्टर याद कर लो।
अरे। <laughs>
सर ये ये एक मजाक, एक भद्दा मजाक, मैं इससे बड़ा मजाक नहीं मानता कि 200 आपने हेडक्वार्टर रख दिए वर्ल्ड बैंक से लेके पुराने पुराने सब तक, जिनका कोई अता पता भी नहीं है, जो आज तक नहीं आया, ठीक है, उनके सारों के हेडक्वार्टर दे दिए बच्चों को, या कैपिटल करेंसी जो भी है। सर फोक डांस, जैसे सर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, मैं बताता हूँ सर एक एग्जाम्पल। अभी इस बार हमें डिम्पल मैम ने क्या किया था सर, एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कराई थी नेत्रावली, ठीक है, पाँच छः महीने कराई थी, उनमें से सर एक आ गई नेत्रावली। लेकिन अब अब देखो सर और क्या हो रहा है सर, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है टोटल भारत में हजार।
ठीक है,
अब अदर चैनल्स, या मैं ये नहीं कह रहा अदर चैनल, जहां से भी आप पढ़ते हैं, बुक भी ले आए, बुक की बात कर रहा हूं, बुक में क्या होता है, एक चार्ट बना रहता है और उसमें सारे भारत की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी लिखी हुई है। अब मुझे एक बात बताओ बच्चों, कल को बुक वाले भी कह देंगे यार हमारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से आया है, अरे वो तो आएगा ही जब आपने हजार की हजार पीडीएफ दे दी, लेकिन लेकिन आप उन्हें याद कर लोगे, आप याद करके गए थे?
बिल्कुल इम्पॉसिबल है ना, नहीं हो सकता सर। हाँ। यही बात है, देखो यही तो होता है टीचिंग का, यही होता है कि भाई सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन, जब आपका सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन होगा टीचर का तभी तो बच्चा सेलेक्ट होगा, नहीं तो ठीक है भाई 2000 आपकी जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, ठीक है भाई उनको याद कर लो, आपने दे दी, क्या बच्चे ने याद की, नहीं की, या हो पाई, नहीं हो पाई। तो ये सब चीज़ें डिपेंड करती है एक स्ट्रैटेजी पर। उसी स्ट्रैटेजी को लेकर आज हम डिस्कस कर रहे थे, तो काफ़ी चीज़ें आपको इसमें हेल्पफुल लगी होंगी। तो बच्चों जुट जाइए, हमारे जो मॉक टेस्ट है उनको, वीर पैक को देखिए, आपको जो है ज़रूर बेनिफिट मिलेगा। और thank you for watching our video. ठीक है, चैनल को लाइक कर ले, सब्सक्राइब कर ले और हमारी ऐप को जरूर डाउनलोड कर ले। वहाँ पर बहुत सारा फ्री मटेरियल भी आपको मिलेगा जिसमें आपको ज़रूर आपको बेनिफिट मिलेगा। Thank you sir.